नमस्का दोफ्तू, मैं हूँ मुक्तादिक्षित एफ्टलोजर, यदि आपकी कुण्ली में सूर्गरह खराब हैं या अच्छा सर नहीं कर रहे हैं, पैत्रेक कारियों में बाद विवाद है, पिताजी से अक्सर अनबन रहती है, नौकरी कार व्यापार के छेत्र में सफलता नहीं मिल रही है, सरकारी छेत्रों में अनबन रहती है, या आफिस में आपके कारियों से विरोधियुत्पन हो जाते हैं, पुन्ली में सूर्गरह का योग है, तब आपको क्या करना चाहिए, जिहां दोस्तों, हमारो जो चैनल है, मुक्ता जोतिस चैनल, इससे आप लाइक सस्क्राइब जरू कीजिए, और इसके साथ अब मैं आपको छोटा सा उपाय बतला रही हूँ, सूर्गरह का, क्या आपको करना क्या है, तो जिहां दोस्तों, सूर्गरह जो रहते हैं, आत्मा के कारक होते हैं, और पिता के कारक होते हैं, और इसके साथ जो है, पैत्रिक ची जो चुछते हैं सूर्य का कारख होती हैं यदि आप इन में से हानी हो रही है या इनका आप को सुछ फ्वल नहीं मिल पा रहा है तो ऐसे इस्तिती में आप प्रतियेक और सूर्य कुल्णी में शूरय राहु का योग बना हुआ है तो यह भी पित्र दोस कहलाता है इस दोस को सांत करने के लिए सूर ग्रह को बलवान करने के लिए नित्ती ही आप तावे के लोटे में जल में थोड़ा सा गुर डाल करके ओम घणी आदित्ट शूरिया नमहा इस मंत्र का जाप करने से सूर राहू का योग बना हुआ है तो य आसिर बाद जरूर प्राप्त करें अपने बड़े बुजुर्गों की शेवा करें उनको जू है सद्धे प्रसंद रखने का प्रयास करें तो ग्रह अपने आपी प्रसंद हो जाते हैं जिसके साथ जब भी आप सो कर उठते हैं तो कृपएह है शूल उद्हें के पहले ही सो का उठें तो यह हैं आपके भाग के और कारियों के लिए जो है पावरफुल उपाए रहेगा तो यहां दोस्तो वीडियो अच्छी लगे लाइक से सस्काइब जरूर कीजिए धन्यवार